नमस्कार मित्रों, Vishvidhayal parisar se कार्यक्रम में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूँ सुनीता भास्कर और आप सुन रहे हैं 91.2 एफएम पर बदलते शहर की धड़कन Hello Haldwani. दोस्तों, Vishvidhayal parisar se कार्यक्रम में आज हम स्कूल ऑफ वोकेशनल स्टडीज पर बात करेंगे। उसके Co-ordinater Gopal Dutt जी हमारे साथ स्टूडियो में बैठे हुए हैं। गोपाल दत्त जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद सुनीता जी, हमारे श्रोताओं को नमस्कार।
जी श्रोताओं, स्कूल ऑफ वोकेशनल स्टडीज ने अभी हाल ही में एक राष्ट्रीय स्तर का सेमिनार यहाँ पर आयोजित किया गया था। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में यू सर्क के सहयोग से इस सेमिनार का आयोजन हुआ था। तो आज हम जानेंगे कि ये सेमिनार करने का क्या उद्देश्य था, क्या चर्चा इस सेमिनार में हुई है वोकेशनल स्टडीज को लेकर, यानी कि व्यावसायिक पाठ्यक्रमों को लेकर, और आगामी योजनाएँ हैं इस स्कूल की, उस पर हम बात करेंगे। गोपाल जी, हम चाहते हैं कि आप हमारे लिसनर्स को बताएँ, क्योंकि जो स्कूल ऑफ वोकेशनल स्टडीज है, व्यावसायिक जो पाठ्यक्रम है, ये सीधे लोगों से जुड़ा है, लोगों के रोजगार से जुड़ा हुआ मसला है कि हम किन किन रोजगार परक विषयों को यहाँ पर शुरू करना चाहते हैं और कैसे कैसे उसकी पूरी प्लानिंग करते हैं ताकि उस कोर्स को करने के बाद प्लेसमेंट भी बेहतर तरीके से हो पाए। तो क्या इन तमाम चीजों पर वहाँ पर चर्चा हुई है? मैं चाहती हूँ कि एक संक्षिप्त सी रिपोर्ट हमारे श्रोताओं के साथ साझा करें।
जी सुनीता जी धन्यवाद। सबसे पहले मैं श्रोताओं का अभिवादन करना चाहता हूँ। हमारे स्कूल के माध्यम से जो अभी 16 दिसंबर को एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है, जो राष्ट्रीय तरह का एक सेमिनार है, जिसका थीम था vocational education and open and distance learning, अर्थात जो व्यावसायिक शिक्षा है उसको हम किस तरीके से मजबूत कर सकते हैं ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग के माध्यम से, अर्थात दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से। ऐसा कैसे संभव हो सके कि हम व्यावसायिक शिक्षा पर जोर दें। क्योंकि आप देख रहे हैं कि हमारे देश में या यूँ कहें कि पूरे वर्ल्ड में आज जो जरूरत है वो स्किल्ड वर्कफोर्स की जरूरत है, जिसके पास कुछ हुनर है, कुछ कौशल है। हर कोई ये चाहता है कि आपके पास कुछ न कुछ हुनर होना चाहिए। तो हुनर किस तरीके से हो सकता है, उसको कैसे लोगों के बीच और पॉपुलर बनाया जा सकता है और हुनर होने से क्या फायदे हैं, ये मुझे नहीं लगता कि बताने की आवश्यकता है। ये जिसके पास जिस तरह का हुनर है हर कोई जानता है।
बिल्कुल।
किसी की व्यक्ति को गाड़ी चलाना नहीं आता है और अगले आदमी को गाड़ी चलाना आता है, उसके पास एक हुनर है। तो हम किस प्रकार से व्यावसायिक शिक्षा को, वोकेशनल एजुकेशन को और मजबूत कर सकें, ये कुछ उद्देश्यों के साथ हमने एक कार्यक्रम प्रस्तावित किया था, जिसमें हम यू सर्क के प्रति आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने हमें वित्तीय सहायता प्रदान करी और इस वजह से विश्वविद्यालय एक अच्छा कार्यक्रम आयोजित कर पाया। रही बात रिपोर्ट प्रस्तुत करने की, क्या हम उसके बारे में रपट प्रस्तुत करेंगे, क्या उसमें डिस्कशन हुए, ये बहुत बड़ा एक विषय है। उस पर हम संक्षिप्त जानकारी आपसे और हमारे श्रोताओं से हम जरूर साझा करेंगे कि आखिर इस सेमिनार के बाद से हमारे विश्वविद्यालय को, हमारे स्कूल को क्या हासिल हुआ, इससे क्या कंक्रीट निर्णय निकल कर आए, वो हम आपके साथ साझा करेंगे। तमाम सारी चीजों पर चर्चा हुई।
जो मुख्य उद्देश्य हमारे इस सेमिनार के पीछे थे, एक ये था कि हम किस प्रकार से व्यावसायिक अध्ययन विद्याशाखा के माध्यम से जो कार्यक्रम आयोजित कराया गया, किस प्रकार से व्यावसायिक शिक्षा का प्रचार प्रसार कर सकें। लोगों को ये बात समझ में कैसे आए कि जो वोकेशनल एजुकेशन है वो बहुत ज़रूरी है। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ये चाहती है कि हम वोकेशनल एजुकेशन को अपने स्कूली करिकुलम में शामिल करें। इस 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 आशय से कई बार सरकार ने प्रयास भी किए हैं और कई सर्कुलर भी निकले हैं। मेरे को अगर सही जानकारी है, सरकार इस बारे में 2012 के आसपास से चर्चा कर रही है कि हम वोकेशनल एजुकेशन को आत्मसात करने की जो है प्रक्रिया अपनाएँ। हम क्लास नौवीं से, कक्षा नौवीं से ही वोकेशनल एजुकेशन को स्कूल पर लाएँ, तमाम सारे माध्यमों से।
गोपाल जी, अभी ये होता है कि हम इंटरमीडिएट करने के बाद एक कोई कोर्स लॉन्च करते हैं और उसके बाद फिर तब तक स्टूडेंट अपना एक मन बना चुका होता है। तो आत्मसात की आपने बात की तो मुझे लगता है कि वही कि आप स्कूली जीवन से ही अगर कुछ न कुछ कौशल हर एक के अंदर होता है तो एक स्पेशलाइजेशन की बात है।
हाँ। जी बिल्कुल। अगर हम इस तरह के कौशल को अर्ली एज से अर्थात स्कूली शिक्षा से अपनाना शुरू करें तो जब आप स्कूली शिक्षा से बाहर निकलते हैं तो मुझे लगता है कि ये और मज़बूत हो जाएगा। कुछ न कुछ आप पर स्किल्ड जो चीज़ें हैं, चाहे आप जो है इंजीनियरिंग से रिलेटेड प्रोग्राम्स करें, चाहे आप और तरह के प्रोग्राम्स करें, उन पर जैसे अभी सरकार का फोकस है, सरकार ने कुछ लिस्ट ऑफ़ वोकेशनल प्रोग्राम्स जारी किए हैं, जिनको आप कक्षा नौ से नौ, दस, ग्यारह, बारह इन चार सालों में ज्वाइन करेंगे। उसमें मैं देख रहा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी एक है। मतलब सरकार ये चाहती है कि मतलब जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसका जो उद्देश्य है वो ये है कि हम अर्ली चाइल्डहुड से अगर ये काम करना शुरू करें तो आप एक एज के बाद से और परिपक्व हो जाएँगे। जैसे मैं कुछ आपसे चर्चा करना चाह रहा था, अभी ऑफ़ द लाइन हम बात कर रहे थे कि मैंने कुछ बहुत जो है चाइना का एजुकेशन सिस्टम देखा पड़ा, तो वहाँ इस तरह की जो हम आज चर्चा कर रहे हैं व्यावसायिक शिक्षा के बारे में कि हाँ होना चाहिए, लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ़ जाना चाहिए, लोगों को रोज़गार लेने के बजाय रोज़गार देने वाला होना चाहिए, हम इस तरह का वर्क फोर्स तैयार करें। वहाँ इस तरह का जो जो सिस्टम है वो स्कूल एजुकेशन से ही है, बहुत अर्ली से स्किल एजुकेशन अर्थात व्यावसायिक से संबंधित शिक्षा, कौशल से संबंधित शिक्षा पर ज़ोर दिया जाता है और इसका परिणाम हम देखते हैं कि चाइना टेक्नोलॉजी में बहुत आगे है। तो हमारा जो उद्देश्य था इस कार्यक्रम के पीछे कि हम किस प्रकार से व्यावसायिक शिक्षा का प्रचार प्रसार कर सकें, क्या ऐसे क्रिटिकल एलिमेंट्स हैं, क्या ऐसे गैप हैं कि हम व्यावसायिक शिक्षा को धरातल पर नहीं ला पा रहे हैं, इनकी जाँच पड़ताल करें।
जी, और मुझे लगता है गोपाल जी इसमें एक पॉइंट ये भी होगा कि लोकल चीजों को ध्यान में रखकर हम उन व्यावसायिक पाठ्यक्रमों का एक खाका बनाएँ।
जी जी जी।
मतलब उसमें हम क्षेत्रीय जो भौगोलिक जो विभिन्नताएँ होती हैं उसका भी ख्याल रखें।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने देखा होगा हमारा सेशन वन पूरा इसी पर था, दो घंटे की पूरी विशेषज्ञों के साथ चर्चा इसी बाबत थी कि हम व्यावसायिक शिक्षा को उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में किस प्रकार मज़बूत कर सकते हैं। हमारा सेशन पूरा एक दो घंटे का पूरा सेशन इसी चीज़ पर था।
जहाँ पर बहुत सारे विशेषज्ञों ने अपनी बात रखी। कुछ लोगों ने कहा कि भाई हम टूरिज़्म को बढ़ावा देने से संबंधित चर्चा हुई। कहीं पर लोगों ने कहा कि हमें ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग करनी चाहिए। किसी ने कहा कि हमें ग्रीन एनर्जी पर चर्चा करनी चाहिए, अर्थात सोलर से संबंधित हमें चर्चा करनी चाहिए, रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित आप स्किल शिक्षा हमें दीजिए। किसी ने कहा कि सर हमें जो है सीड फ़ार्मिंग करनी है, हम हम इस तरह का काम करना चाहते हैं क्योंकि उत्तराखंड में बहुत सारे गाँव आप देख रहे होंगे पलायन की चपेट में हैं।
हम्म।
किस प्रकार पलायन रोका जा सके, लोगों को रोज़गार दिया जा सके, बजाय लोग रोज़गार लेने के, हम तो ये कहेंगे सुनीता जी, लोग रोज़गार पैदा करने की स्थिति में आ सके, वो तब हो पाएगा जब लोगों के पास एक पर्टिकुलर तरह का हुनर होगा। हमने इस बीच अपने कार्यक्रम से कुछ समय पहले अब अल्मोड़ा ज़िले के और इधर उधम सिंह नगर के कुछ गाँवों का भ्रमण किया।
जी।
तो मैंने वहाँ देखा, ऐसा नहीं है कि लोग स्किल्ड नहीं हैं। हमें एक खटीमा में एक सज्जन मिले जो बिल्कुल अंदर गाँव बीहड़ में रहते हैं। उनने इतना बेहतरीन फार्म बना रखा है मशरूम उत्पादन का, मैं देख के खुश हुआ। और मैंने उनसे पूछा, आप ये सब कैसे कर पाए? उनसे मैंने एक इंटरव्यू लिया। जो मुझे लगता है कि मैं आप तक भी पहुंचाऊँगा कुछ समय के बाद। तो उनके आइडिया से मैं बड़ा प्रसन्न हुआ। तो उन्होंने मुझे बताया कि सर मेरे पास ज़मीन थी और मेरी बाध्यताएँ थी कि मैं घर से बाहर नहीं जा सकता था। पहले मैंने काम शुरू किया जो है नौकरी करना शुरू किया। उससे लगा कि मैं तो पूरा दिन भर जो है गायब रहता हूँ, मैं अपने ज़मीन भी जो है नहीं चला पा रहा हूँ क्योंकि उपजाऊ भूमि थी। फिर मैंने दूसरा काम शुरू किया मुर्गी उत्पादन का। कह रहा उसमें मुझे देखा कि मैं अकेले उस बात को नहीं संभाल पा रहा हूँ। और तीसरा काम जो उन्होंने शुरू किया वो है मशरूम उत्पादन का। और बेहतरीन मशरूम।
जी।
बेहतरीन। तो मैंने पूछा, आप इसको कैसे बेचते हैं? बोला, मेरे पश्चिम बंगाल की इसे कंपनी से टाई अप हुआ है और उनका ये कहना है कि हम आपका माल इसी तरह से आप पैक कर दीजिए, पैकिंग के उन्होंने मुझे डब्बे दिखाए दिए हैं, हम ले जाएँगे सीधे।
अच्छा।
तो मैं फिर से वहीं वापस आ गया कि हमारा जो सेमिनार का उद्देश्य था, वो ये नहीं था कि हम नौकरी कैसे देंगे।
जी।
हमारा जो उद्देश्य था, हम व्यावसायिक शिक्षा को कौशल शिक्षा को, स्किल एजुकेशन को लोगों तक कैसे पहुंचाएँ, उसके बारे में हमें नहीं जानकारी है। बहुत सारे लोग हैं, हमारे श्रोता भी इस बात को आ, मुझे लगता है ध्यान दे रहे होंगे कि काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता कि व्यावसायिक शिक्षा क्या है, वोकेशनल एजुकेशन क्या है, क्योंकि आज के समय की डिमांड है।
जी।
हम सिर्फ़ एक नौकरी के भरोसे नहीं रह सकते।
बिल्कुल।
आप आप देखते होंगे बहुत सारे लोगों में इस तरह के हुनर पहले से विकसित हैं, उसको सिर्फ़ मतलब निखारने की ज़रूरत है, उसको तराशने की ज़रूरत है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपने मूर्तिकार देखे होंगे, आपने क्रिकेटर देखे होंगे, आपने एक्टर देखे होंगे, ये कला ही तो है, ये स्किल ही तो है।
बिल्कुल।
जो लोग आज हमारे लिए सेलिब्रिटीज हैं, उन्होंने अपनी कला को इतने स्तर तक, अपनी स्किल को इतना बेहतरीन कर दिया कि हम उनको सेलिब्रिटी कहते हैं। तो ये जो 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 स्किल की हम बात कर रहे हैं, उससे हम व्यावसायिक लाभ कैसे लें, उससे हम आर्थिक लाभ कैसे लें, हम स्कूल इस तरह के पाठ्यक्रमों की तरफ़ चर्चा करना चाह रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं चाहती हूँ कि बाकी और क्या क्या चीज़ें वहाँ पर तय हुई हैं, क्या आगामी उत्तराखंड को लेकर, एक तो टूरिज़्म को लेकर का आपने कहा, सीट को लेकर, सोलर एनर्जी को लेकर, तो बड़ी अच्छी मुझे लगता है।
जी, ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग को लेकर के बहुत लोगों का स्ट्रेस था कि आप ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग से रिलेटेड जो है कुछ पाठ्यक्रम शुरू कराएँ और जैविक खाद को लेकर के बातचीत हुई है और पशुधन से संबंधित चर्चा हुई है और ऐसे बहुत सारे आइडियाज़ हैं।
जी। जी जी। जी।
इवेंट मैनेजमेंट को लेकर चर्चा हुई है।
अच्छा, बिल्कुल एक नया टर्म है और
हाँ कि किस तरीके से जैसे आप देखते हैं हमारे कल्चर में क्या है कि भाई घर में कुछ कल्चरल फ़ंक्शन है, शादी विवाह है, किसी को ठेका दे दो तो उसकी झमेला है, उसकी ज़िम्मेदारी वो निभाए सब करे। तो अब इस तरह का प्रोफेशन सामने आ रहे हैं कि इसके लिए भी आपके पास स्किल्ड वर्क फोर्स है, उनको पता है कि किस तरीके से इवेंट मैनेज किए जाने हैं। कोई नेता आ रहा है, उसके लिए कोई रैली आयोजित की जानी है, इवेंट मैनेजमेंट है।
जी जी।
कोई बड़ा आदमी आ रहा है जिसने भाषण देना है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के ऊपर देना है, मोटिवेशन के स्पीकर्स आते हैं, उनके लिए जो है एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की जानी है, इवेंट मैनेजमेंट है। ऐसे तमाम सारे धरातल पर जो चीज़ें दिख रही हैं लोगों को, किस तरीके से हम उन पर बात कर सकते हैं, ये तमाम सारी चर्चा जो है वोकेशनल सेमिनार पर जो हुआ था उसका चर्चा का विषय रही है।
जी जी। जी।
और बहुत अच्छी जो चर्चा थी जिस पर हमारे जो स्पेशल गेस्ट थे, चीफ गेस्ट थे प्रोफेसर पुष्पेश पंत जी, उनका ये कहना था, जो कि पुष्पेश पंत जी को हम सब लोग जानते हैं, हमारे एक तरीके से वो इंटरनेशनल आइडेंटिटी हैं, तो उनका ये कहना था कि आप फ़ूड एंड बेवरेज सर्विस और प्रोडक्शन पर ज़रूर प्रोग्राम लाएँ और बहुत जल्दी लाएँ। तो हमने सर को आश्वस्त किया कि हम इससे पहले स्कूल ऑफ होटल मैनेजमेंट जो हमारा है उसके माध्यम से तीन वर्षीय और चार वर्षीय डिग्री प्रोग्राम चला रहे थे, साथ में एक साल का डिप्लोमा प्रोग्राम भी होटल मैनेजमेंट पर चलता था। तो यूजीसी की कुछ बाध्यताओं के कारण हमने अभी उसको स्टॉप किया है, अभी हमारा प्रोग्राम सस्पेंड है, अभी वो नहीं चल पा रहा है। हम प्रयास करेंगे कि जो फूड एंड बेवरेज से संबंधित प्रोडक्शन हो या सर्विसिंग हो, होटल इंडस्ट्री से रिलेटेड, हम प्रयास करेंगे कि बहुत जल्दी ही वोकेशनल स्कूल के माध्यम से भी हम इस तरह का जो है करिकुलम तैयार करेंगे।
जी जी।
और भी बहुत सारे विषय थे, जीएसटी और अकाउंट मैनेजमेंट से था, किस तरीके से हम इन चीज़ों को आगे ले जा सकते हैं। पैरालीगल स्टडीज से था कि जैसे आप देखते होंगे आपके छोटे रोज़मर्रा के काम हैं, आपको कोर्ट जाना है, कोई चरित्र प्रमाण पत्र बनाना है, कोई आय प्रमाण पत्र बनाना है या और पुलिस वेरिफिकेशन कराना है, जितने भी कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्यक्रम है, तो आप क्या करती हैं?
जी।
आप वहाँ जाती हैं, किसी व्यक्ति से मिलती हैं, मैं भी ये करता हूँ, वो कहता है कि ऐसा ऐसा कर दीजिए, ये पैसे दे दीजिए, हम देखिए आगे, क्यों ना हम भी उसके बारे में कोई जानकारी रखें।
बिल्कुल। जी।
तो हमारे विशेषज्ञों का कहना था कि भाई आप सबको ये सब चीजों की इनका तरीका पता होना चाहिए। एक अगर वो हमसे कहे कि एफिडेविट लिख दो, मुझे लगता है कि हमें अर्जी निवेश से लिखाना पड़ता है। क्या मैं सही कह रहा हूँ?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
है ना? तो इन इन चीजों पर हाँ रोजगार भी मिलेगा और वो स्किल्ड भी होगा, वो अच्छा लिखेगा, उसको पता होना चाहिए रिपोर्ट कैसे लिखी जाती है, जो है फाइलिंग कैसे की जाती है।
किसी एक बंदे को रोज़गार भी इससे मिलेगा। बिल्कुल।
इन सब चीजों पर भी प्रोग्राम चलाए जाएँ, लोगों को स्किल किया जाए, इस पर हमारा विशेषज्ञों का विशेष जोर रहा।
जी।
इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट कैसे हो? हमारे मैं कुछ आंकड़े देख रहा था कुछ समय पहले तो वही कहता है कि बहुत बड़ी मात्रा में ठगी हो रही है। ठगी के माध्यम टेलीफोन, ठगी के माध्यम इंटरनेट, ठगी के माध्यम सोशल मीडिया, तमाम सारे हैं। तो क्यों न लोगों को बताया जाए कि अपने धन की सुरक्षा कैसे की जाए, ये भी एक माध्यम है। तो ऐसे बहुत सारे कार्यक्रमों पर चर्चा हुई जिन पर हम आगे बात करेंगे कि किस प्रकार से हम अपने कार्यक्रमों को सफल कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
आ, एक और ज़रूरी चीज़ अपने श्रोताओं के लिए मैं बताना चाहूँगा, इन कार्यक्रमों के साथ साथ व्यावसायिक अध्ययन विद्याशाखा स्कूल ऑफ़ वोकेशनल स्टडीज़ आने वाले सत्र से कुछ व्यावसायिक से संबंधित नए पाठ्यक्रम भी चालू करने जा रहा है। जैसे कि हम टीचिंग में, टीचिंग लर्निंग में, शिक्षा में, चाहे वो स्कूली शिक्षा हो, चाहे वो आ, आपका हायर एजुकेशन हो, हम किस प्रकार से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम इस तरह के भी सुनीता जी कुछ पाठ्यक्रम शुरू करने जा रहे हैं।
जी जी।
मैं
तो मुझे लगता है कि काफ़ी एक एक पहले से प्लानिंग तो आप लोगों की थी ही, लेकिन एक धरातल, एक बेस इस प्रोग्राम सेमिनार के बाद एक बना है, एक ज़मीन बनी है।
जी जी
तो क्या कोई काउंसिल, कोई ऐसा ऐसा भी कुछ है कि, कि कुछ इस तरह के जो विद्वान लोग हैं, जो विशेषज्ञ हैं, उनका एक काउंसिल ऐसी बनेगी?
जी हाँ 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 मैं इस पर भी बात करेंगे हम। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस तरह की भी चर्चा हुई है कि हमारे जो अलग अलग फील्ड्स के जो एक्सपर्ट्स हैं, चाहे वो बायोटेक्नोलॉजी के हों, चाहे वो कंप्यूटर्स के हों, चाहे वो एग्रीकल्चर के हों, और भी विशेष विशेषज्ञ मिला करके हम वाइस चांसलर सर ने हम सबको ये कहा है कि आप वोकेशनल काउंसिल की स्थापना करें विश्वविद्यालय में, जो ये तय करेगा कि हम किन किन तरह के पाठ्यक्रमों को संचालन करें, किन में हम और अच्छा बेहतर हुनर पैदा कर सकते हैं, लोगों को और व्यावसायिक शिक्षा की तरफ़ जोड़ सकते हैं।
जी। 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 जी।
चूँकि आप जानते हैं हमारे कुलपति महोदय का जो जो रुख है वो बहुत साफ़ है कि व्यावसायिक शिक्षा का हम जो है विस्तारीकरण किस प्रकार कर सकें, उसमें गुणवत्तापरक काम कैसे हो सके, लोगों को उससे सीधा सीधा फ़ायदा कैसे हो, लोग हुनर कैसे हासिल करें, इस, इस इन सब चीज़ों पर सर से जब भी बात होती है, बहुत वो मतलब आप समझ सकते हैं कि बहुत बेसब्री से उनको इंतज़ार रहता है कि कुछ नए पाठ्यक्रम शुरू होने की सर को सूचना दी जाए, हम लोगों को बेहतर और कैसे जीवन स्तर दे सकते हैं, स्किल के मामले में अच्छा स्किल कैसे तैयार कर सकते हैं।
जी। जी जी जी। जी जी जी।
तो सर का बड़ा इस चीज़ पर फोकस रहा कि ये सब चीज़ें आगे बढ़ाई जाएँ।
जी। तो गोपाल जी से यूजीसी ने कुछ पाठ्यक्रमों पे रोक लगाई हुई है तो आगामी के लिए भी क्या कुछ और दिक्कतें हैं क्या यहाँ के स्तर से? कैसे चीज़ें ठीक होंगी? कैसे हम जल्दी से इन तमाम पाठ्यक्रमों को यहाँ पर शुरू कर सकते हैं?
नहीं, हमारे पास जो है सिक्स मंथ जिसको हम सर्टिफिकेट कहते हैं, प्रमाण पत्र और डिप्लोमा पाठ्यक्रम शुरू करने के लिए ऐसी कोई विशेष बाध्यता नहीं है। कुछ रूल्स के अंडर, क्योंकि हमारा जो बॉडी है जिसके अंडर सुपरवाइज जो हमें करता है यूजीसी है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, कुछ उसकी बाध्यताएँ हैं, उन नियम और शर्तों के तहत हम अपने सिक्स मंथ मतलब छह वर्षीय, छह माह का और एक साल के पाठ्यक्रम हम संचालित कर सकते हैं, जो कि हम कर रहे हैं।
एक साल का। जी। जी जी।
तो मैं आपको ये सूचना ये भी देना चाहता हूँ कि हमारे श्रोताओं तक पहुँचे ये बात कि स्कूल ऑफ़ वोकेशनल स्टडीज़ व्यावसायिक अध्ययन विद्या शाखा आने वाले सत्र से नौ पाठ्यक्रम नए शुरू करने जा रहा है, जिसमें तीन डिप्लोमा पाठ्यक्रम है, एक वर्ष के हैं अर्थात, और छह जो है प्रमाण पत्र कार्यक्रम है, छह माह के हैं।
जी।
तो इन सब चीज़ों की हम आगे भी चर्चा करेंगे, इनसे क्या हासिल होने वाला है, ये क्या क्या है कौन कौन से स्किल पर हम बात कर रहे हैं, और साथ ही इस सेमिनार का जो निचोड़ निकला है, जो जो समरी है, जो सारांश है कि आने वाले भविष्य में हम और क्या नए कार्यक्रम शुरू करेंगे ताकि उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में हम अच्छे रोज़गार परक कार्यक्रम जो है अपने लोगों को दे सकें, अपने लर्नर्स को दे सकें, इस पर हम आगे काम कर रहे हैं।
जी। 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 जी, मुझे लगता है काफ़ी अच्छी जानकारी आपने बताई है हमारे लिसनर्स के लिए और ये बहुत बड़ी बात है कि नौ पाठ्यक्रम आप अगले सत्र से शुरू करने जा रहे हैं, ये एक बड़ी संख्या है।
जी। हम कोशिश करेंगे कि हम इसको जो है ऑन टाइम हम लॉन्च करें।
जी।
इस पे काम चल रहा है बहुत जल्दी।
जी। जी, तो मुझे लगता है कि आप लगातार बने रहें Hello Haldwani के साथ में और जानकारी हमारे लिसनर्स तक पहुंचाते रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया गोपाल जी इतनी सारी बातें साझा करने के लिए।
धन्यवाद सुनीता जी और श्रोताओं को नमस्कार। कोशिश करेंगे कि अब अगले एपिसोड में कुछ और चर्चा हम अपने श्रोताओं तक पहुंचाएँ, व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित, उसके प्रचार प्रसार से संबंधित। और श्रोताओं से आग्रह भी करते हैं कि जो लोग नज़दीक के हैं, जो हल्द्वानी क्षेत्र के हैं, शहर के लोग हैं, जो भी Hello Haldwani सुन रहे हों, आएँ और व्यावसायिक शिक्षा के बारे में अपना योगदान दें, चीज़ों को समझें, उनसे संबंधित क्या क्या पाठ्यक्रम ऐसे हैं जो उनको पहुँचा सकते हैं लाभ। आप सभी श्रोताओं को मेरा आग्रह है कि इस मुहिम को हम स्किल्ड हुनर पैदा करें, हम स्किल्ड वर्कफोर्स पैदा करें, अपने मित्रों तक, अपने दोस्तों तक इस बात को पहुंचाएँ और इस मिशन पर अपना योगदान दें। धन्यवाद।
जी बिल्कुल जरूर। तो दोस्तों, आपको हमारा आज का Vishvidhayal parisar se कार्यक्रम कैसा लगा हमें अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा दोस्तों। हमारा मेल एड्रेस है hello Haldwani ninety one point two at Gmail dot com. इसी के साथ अपनी रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाजत। नमस्कार।